तो इस इस एपिसोड की शुरुआत होती है जहाँ दोनों बच्चे बहुत गहरी नींद में सो रहे होते हैं। और तभी मिस्टर ही और मिसेस ही जो दादा दादी हैं वो बोलते हैं कि तुम्हें नहीं लगता कि कि आजकल बच्चे बहुत ही ज़्यादा देर तक सोते हैं करके। और जैसे ही शाम होती है वैसे ही बच्चे सो जाते हैं। तो मिसेस ही बोलती है कि हाँ तुम सही कह रहे हो, कल तो वो दोपहर तक उठे नहीं थे सो के। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि मुझे भी ऐसे ही लगता है कि ये दोनों बच्चे बहुत ही ज़्यादा सो रहे हैं। तो मिसेस ही बोलती है कि जो चिल्ड्रन होते हैं वो वाकई में बहुत देर तक सोते हैं और लेकिन ये बच्चे बहुत कम आजकल जागते हैं, क्या तुम्हें लगता है कि ये लोग बीमार हैं? तो दादाजी बोलते हैं कि नहीं, मुझे नहीं लगता कि ये लोग बीमार हैं। तभी क्या होता है, दोनों बच्चे अपने नींद में बात कर रहे होते हैं। रूरू बोल रहा होता है कि ग्रैंडपा स्टडी करो, आप स्लैक मत करो, काम मतलब करो, ऐसे अपना काम छोड़ के आराम मत करो। तो मिसेज ही बोलती है कि देखो बच्चे नींद में भी पढ़ाई के बारे में बात कर रहे हैं, तुम्हें ऐसा लगता है कि बच्चे, तुम्हें ऐसा लगता है क्या कि बच्चे जो हैं पढ़ाई के बहुत ही ज़्यादा प्रेशर में हैं और वो अब सपने में भी पढ़ाई करने के बारे में और हार्ड वर्क करने के बारे में सोच रहे हैं। तो दादाजी जो होते हैं, मिस्टर ही जो होते हैं, वो सोच में पड़ जाते हैं और वो सोचते हैं कि ठीक है, मैं इनके माता मतलब इनके पिता से बात करूँगा करके, मैं, हम इन लोगों के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं डाल सकते हैं, हम बच्चों को बहुत ही ज़्यादा फोर्स कर रहे हैं चीज़ों को लर्न करने के लिए, जिसकी वजह से वो ठीक से सो भी नहीं पा रहे हैं करके, बेचारे बच्चे। और क्या कहते हैं, दादाजी का विचार होता है कि बच्चों को तो खाना खाना चाहिए, जूस वूस पीना चाहिए और हैप्पी चाइल्डहुड उनका होना चाहिए। अभी भी बच्चे जो होते हैं वो दोनों बिल्कुल आराम से सो रहे होते हैं, उन्हें पता ही नहीं होता कि उनके दादा दादी क्या बात कर रहे हैं। और तभी दादाजी बोलते हैं कि यदि उनका कोई फ्यूचर ना भी बने तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो हमारे फैमिली के ऊपर रिले कर सकते हैं, मतलब हमारी फैमिली के सहारे अपना जीवन बिता सकते हैं। अब दूसरी जगह क्या होता है कि रात हो रही होती है बहुत और हमारी जो CEO की स्टेप ग्रैंड मदर हैं वो यहाँ जेल में बैठी होती हैं। और तभी एक आदमी आता है और बताता है कि किसी ने आपके क्या कहते हैं बेटे के बारे में क्राइम्स जो है उसके बारे में इंफॉर्मेशन लीक कर दी है और जो है पुलिस डिपार्टमेंट उस चीज़ में देख रही है। और हमारी ये जो सेकंड दादी हैं वो सोचती हैं कि ये तो पॉसिबल ही नहीं है, ये लोग शायद मेरे से झूठ बोल रहे हैं, मेरा बेटा कभी भी पकड़ा नहीं जा सकता, उसने जो कुछ किया था वो बहुत सीक्रेटली किया था और मेरी छोटी बेटी ने उसके ट्रैक्स को क्लियर भी करके दिया था, तो ये लोग जो है उसको पकड़ नहीं सकते। मुझे शर्त लगा के बोल सकती हूँ कि ये लोग मुझसे झूठ बोल रहे हैं, जिससे कि मैं अपने क्राइम्स को एक्सेप्ट कर लूँ और मैं गिल्टी फील करूँ करके।
पर मैं अपने क्राइम्स को कभी भी एडमिट नहीं करूँगी, मैं कभी भी कोई भी चीज़ को खोऊँगी नहीं। और आ, मैंने इतने पूरी ज़िंदगी ये मिसेस फैंग का स्टेटस पाने के लिए इतनी कड़ी मेहनत की, मैं कैसे इस स्टेटस को छोड़ सकती हूँ करके। यदि वो वो जो वुमेन है वो वो मरना ही डिज़र्व करती है। उस वुमेन को बहुत जल्दी मर भी जाना चाहिए था और ये सब उस वुमेन के कारण ही हुआ है। और मेरी ये गलती हो गई कि मैंने उसके ग्रैंडसन को नहीं मारा हो, उसी वक्त मुझे उसके ग्रैंडसन को भी मार देना चाहिए था। ये जो दादी जी हैं एक्चुअली CEO की रियल दादी के बारे में बात कर रही हैं, मतलब हमारे CEO के दादा की फर्स्ट वाइफ के बारे में। और तभी दिखाते हैं कि कैसे ये दादी जी जो हमारी सेकंड दादी हैं, स्टेप दादी, वो सोच रही हैं कि यदि मेरी शादी पहले ही फैंग फैमिली से होती जब मैं बहुत जवान थी तो आज मेरा बेटा जो था वो पूरा फैमिली का बिज़नेस आराम से स्मूथली अपने हाथों में ले लेता एज ए एल्डर सन, क्योंकि इनके यहाँ की एक प्रथा है कि जो इनके यहाँ पहला बच्चा होता है और जो बड़ा होता है वही घर का मुखिया होता है। तो हमारी स्टेप दादी की भी यही थिंकिंग थी। अब क्या होता है, हमारे दादाजी को ना ड्रीम लैंड में, क्योंकि दादाजी तो मर गए हैं लेकिन अब वो रूरू के ड्रीम लैंड में रहते हैं, तो वहाँ पर उनको छींक आती है, ठीक वैसे ही जैसे कोई हमें याद करता है तब हमें भी आती है। तो वो बोलते हैं कि मुझे ऐसा लगता है कि कोई मुझे याद कर रहा है करके। और तभी पीछे से हमारी रियल दादी आ जाती हैं, फर्स्ट दादी, और बोलती है कि तुम क्या करने की कोशिश कर रहे हो और तुमने तो अभी तक आठ घंटे का भी काम नहीं किया है और तुम अभी से रिलैक्स कर रहे हो, जल्दी जल्दी काम करो, बिल्कुल काम में तुम अपना मन नहीं लगाते और काम चोरी करते हो। तो हमारे दादाजी बोलते हैं कि तुम मेरे पे इतना क्यों चिल्ला रही हो, मैं तो सिर्फ बाथरूम जाना चाहता था करके। अब क्या होता है, दादी जो हमारी फर्स्ट दादी हैं वो बहुत चुलबुली है ना, तो वो दादाजी को बोलते हैं तुमने क्या कहा, तुमने क्या कहा मैंने सुना नहीं करके। तो दादाजी बोलते हैं नहीं नहीं मैंने कुछ नहीं कहा, मैं इसे पहले काम को ख़त्म कर लेता हूँ। दादाजी एकदम डर, डर के मारे घबरा के बोलते हैं मैं पहले काम ख़त्म कर लेता हूँ। और तभी क्या होता है, हमारी दादी जो है बड़ी खुश हो जाती है और बोलती है एक्सिया चलो हम लोग चल के मस्ती करते हैं। अब हमारी एक्सिया तो CEO की आ, मदर है करके, तो वो दादी जी और CEO की मदर दोनों मरने के बाद इतना फ़न कर रहे हैं रूरू के ड्रीम लैंड में। अब क्या होता है, तभी वहाँ पर एक पेपर होता है जिसमें आ, कुछ मैथ्स के प्रॉब्लम लिखे होते हैं, जैसे two plus seven is equal to three plus four is equal to. अब ये देख के ना बेचारे दादाजी और उनके जो बेटे हैं, मतलब हमारे CEO के फादर, उनके सिर के ऊपर एक क्वेश्चन मार्क बन जाता है और बेचारे दोनों कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये किस तरह का काम हमसे कराया जा रहा है करके, हम लोग क्यों मैथ्स पढ़ेंगे वो भी इतना सिंपल। तभी वो लोग देखते हैं रूरू की तरफ कि रूरू वहाँ पर अपने भाई बिग हेड के साथ कैसे खेल रहा है।
रूरू बहुत मज़े कर रहा होता है। तभी दादाजी बुलाते हैं और पूछते हैं कि रूरू ये क्या है, ये तो हमारे काम का हिस्सा नहीं है। तो रूरू बोलता है इसका क्या मतलब, और बोलता है कि ग्रैंडफादर आपको इस स्टडी करना बहुत ज़रूरी है और ग्रैंडफादर को स्टडी बहुत हार्ड करना चाहिए। तो ग्रैंडफादर को समझ में नहीं आता है कि ये क्या चल रहा है। और तभी ग्रैंडफादर बोलते हैं कि तुम ये चाहते हो कि अब मैं तुम्हारा होमवर्क भी करूँ तुम्हारे लिए। और तभी अपने ऐसा तो दादाजी तो रूरू को बोल देते हैं, लेकिन अपने मन के अंदर सोचते हैं कि मेरा जो ग्रेट ग्रैंडसन है वो कितना क्लेवर है और कितना स्मार्ट है, जस्ट मेरी तरह जैसा मैं था, और व्हाट ए गुड बॉय। और अ, सोचते हैं कि बिल्कुल रूरू की जो पर्सनैलिटी है बिल्कुल मेरी तरह ही गई है करके। अब क्या होता है, दादाजी अपने बेटे यानी CEO के फादर को देखते हैं कि कितनी मन लगा के वो काम कर रहा है हंसते हंसते। देखिए उसका पेन भी डकी वाला पेन दिख रहा है मुझे तो। अब क्या होता है, दादाजी अपने बेटे से बोलते हैं एक्सुरान तुम बच्चों को ऐसे कैसे स्पॉइल कर सकते हो, और ऐसा करोगे तो वो अपना होमवर्क कैसे करेगा। अब क्या होता है, दादाजी तो रूरू का होमवर्क नहीं करना चाहते, लेकिन जो CEO के फादर हैं वो रूरू का होमवर्क करके दे रहे होते हैं। तो CEO के फादर बोलते हैं कि हम लोग को चिंता करनी चाहिए, लेकिन हम लोग चिंता किसी और दिन करेंगे। अभी तो मैं क्या है सिर्फ इसी चीज़ की केयर करता हूँ कि मैं किसी तरह शांति से यहाँ अपना जीवन बिता सकूँ। अब रूरू और बिग हेड को भी समझ में नहीं आता कि दादा और मतलब उनके परदादा और दादा क्या बात कर रहे हैं करके। अब क्या होता है, CEO के फादर जो है देखते हैं कि कैसे वो CEO की ए, मतलब CEO के फादर की माँ और CEO की माँ कैसे मिलके दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं। तो CEO के फादर रूरू से बोलते हैं चलो हम एक डील कर लेते हैं, यदि मैं तुम्हें तुम्हारा होमवर्क इस बार करने दूंगा तो क्या तुम अगली बार मेरे लिए कुछ कम डॉक्यूमेंट्स लाओगे क्या काम करने के लिए। तभी ना दादाजी ये बात सुन लेते हैं और दादाजी बोलते हैं कि कितना क्लेवर है मेरा लड़का। तो रूरू भी सोच में पड़ता है कि क्या किया जाए, और फिर भी वो हम्म करके ऐसे बोलता है और बोलता है ठीक है वन लेस, एक, एक लेस वर्क लेके आऊँगा। आ, फिर बोलता है नहीं ठीक है मैं पूरा होल स्टैक कम लेके आऊँगा। तो बोलता है ठीक है वन स्टैक में कम लेके आऊँगा और सिर्फ एक ही लाऊँगा, उससे ज़्यादा कम नहीं कर सकता। तो लेकिन तुमको रूरू के होमवर्क में हेल्प करना पड़ेगा। तो बिग हेड अभी बोल नहीं पाता है, तो बिग हेड भी घ घ करके कुछ बोलने की कोशिश करता है, लेकिन दादाजी और CEO के फादर बिग हेड का मुंह बंद कर देते हैं। और रूरू बोलता है कि तुम चुप रहो बिग हेड, इतनी ज़ोर से मत बोलो, हम एक ही स्टैक जो है पेपर्स का वो काम लेके आएंगे और ज़्यादा नहीं, सिर्फ एक ही लेके आएंगे करके। अब देखते हैं कि CEO और यी भी बहुत मस्त हैं, वो लोग भी अपना जीवन जो है इस ड्रीम लैंड में बहुत इंजॉय कर रहे हैं। कुछ ये लोग फ़िश पकड़ रहे हैं, वो भी बादलों में, जहाँ पर फिशेस नहीं हो सकती, पर चूँकि ड्रीम लैंड है तो कुछ भी हो सकता है। और बिग हेड भी कुछ बोलने की कोशिश करता है, लेकिन बिग हेड कुछ बोल नहीं पाता। तो दादाजी बोलते हैं कि एक स्टैक तो बहुत कम है, कम से कम तुमको दस कम लाने चाहिए। और तभी CEO के फादर बोलते हैं ठीक है, टेन का ट्रेड डील कर लेते हैं। अब ये लोग तो अपनी डील करने और होमवर्क करने के बारे में बात करते हैं कि कैसे दादा और परदादा को होमवर्क करना है रूरू को और रूरू का, और रूरू कैसे उनको कम काम ला के देगा। और दूसरी तरफ CEO की मम्मी और CEO की दादी दोनों मिलके अपना टी टाइम एंजॉय कर रहे होते हैं स्नैक्स के साथ। अब क्या कहते हैं, जो रूरू है और उसके दादा और परदादा बिग हेड की तरफ बड़े होप से देखते हैं कि बिग हेड भी उनकी इस बात के लिए एग्री कर ले। और तभी रूरू बोलते हैं ठीक है, सिर्फ एक, और तुम ये किसी को नहीं बताओगे। और यदि यी, तभी बिग हेड बोलता है कि यदि यी को पता चल गया तो वो हमको पनिश करेगा। मतलब अभी भी वो बोल नहीं पा रहा है, लेकिन वो किसी तरह अपनी प्रक्रिया प्रकट करता है। तो सब लोग प्रॉमिस करते हैं, पिंकी प्रॉमिस, अपनी फिंगर्स को मिलाते हैं और प्रॉमिस करते हैं कि ये हम लोगों का सीक्रेट रहेगा, हम ये सीक्रेट किसी को नहीं बताएंगे। और दादा और परदादा बड़े खुश हो रहे होते हैं कि हम लोगों ने बिग हेड को भी अपने साथ इस सीक्रेट में शामिल कर लिया और उसे कैसे हम लोगों ने ट्रिक कर लिया करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि CEO का कज़न उनके ऑफिस में आता है और बोलता है कि ये की फ़ोटो एक्चुअली सब जगह लगी होती है, और देख के वो बोलता है कि तुम्हें डर नहीं लगता कि सबको पता चल जाएगा कि तुम्हारा और यी का क्या रिलेशनशिप है, तुमने इस तरह यी के पोस्टर अपने ऑफिस में क्यों टांग रखे हैं करके, तुम कितने बेशरम हो। तभी CEO पूछता है अपने कज़न से कि भाई तुम यहाँ क्यों आए हो और तुम्हें क्या चाहिए। और तभी उसका कज़न गुस्से में आता है और टेबल पे ज़ोर से हाथ पटकता है और बोलता है मुझे पता है कि तुमने मेरे फादर के बारे में रिपोर्ट किया है। यानी कि CEO का कज़न सोच रहा है कि CEO ने अपने अंकल की रिपोर्ट की है और, और तुम जो हो सिर्फ रेवेंज चाहते हो करके, और तुम हमारे फैमिली से कनेक्टेड हो और तुमने फैंग फैमिली का एक पोजीशन होल्ड करके रखा है, और मैं ये भी एडमिट करता हूँ कि तुम बहुत ही पावरफुल हो और मेरे लिए बहुत मुश्किल है तुम्हें डिफीट करना करके। तो CEO सारी बातें सुनता है अपने कज़न की और बोलता है कि मैंने तुम्हारे फादर का रिपोर्ट नहीं किया है करके।
तो जो CEO का कज़न है वो बोलता है तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारे ऊपर बिलीव करूँगा करके, यदि तुमने नहीं किया तो किसने किया? आ, तो CEO बोलता है तुम मानो या ना मानो मैंने तो नहीं किया और मैं तुमसे झूठ नहीं बोल रहा हूँ, और यदि तुम्हें कुछ और नहीं कहना है तो तुम यहाँ से जा सकते हो। तो CEO का कज़न बोलता है कि जिन जिन याओ और मेरे पास ना टाइम नहीं है तुमसे बात करने का और मेरा टाइम जो है तुम वेस्ट मत करो। तो CEO बोलता है कि हम लोग क्लोज़ नहीं हैं। तो CEO का कज़न बोलता है तो तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें यहाँ देखने आना चाहता था, यदि मेरे पास कोई और रास्ता होता तो मैं कभी भी तुम्हारा चेहरा नहीं देखता। तो CEO बोलता है तो ठीक है ना, तो मत देखो, चले जाओ करके। और CEO के कज़न को समझ में नहीं आता कि वो क्या बोले, फिर भी वो थोड़ा सा सोचता है और बोलता है कि देखो तुम मुझे प्लीज़ हेल्प करो मेरे फादर को बाहर निकालने की और मेरे फैमिली का असेट जितना भी फ्रीज़ हो गया उसे अनफ्रीज़ कर दो और इसके बाद हम लोग जो हैं एक गुड टर्म्स में आ जाएंगे और मैं ऐसे प्रिटेंड करूँगा तुम्हें देख के कि हम लोग एक दूसरे को पहचानते नहीं हैं, हम स्ट्रेंजर्स हैं करके। अब ये सब बात हो जाती है, दूसरा दिन हो जाता है और CEO यी के साथ में ग्रेट ग्रैंड पा के यहाँ पर आता है। तो ये जो है वो पूछता है CEO से कि तुम मुझे यहाँ पर ऑल ऑफ अ सडन क्यों ग्रेट ग्रैंडफादर से मिलाने के लिए लाए हो? तुमने नहीं कहा था कि तुम इन कुछ दिनों बिज़ी हो, तो हम तुम बाद में भी आ सकते थे जब तुम्हारे पास बहुत टाइम होता तब। तो CEO यी के हाथ पे हाथ रखता है और बोलता है कि सॉरी मैं तुम्हें यहाँ पर इतने हरी में लेके आया और मैं चाहता हूँ कि ग्रेट ग्रैंडपा जो है वो तुम्हारा भविष्य एक बार फिर से देखे करके। अब क्या होता है, हमारे जो ग्रेट ग्रैंडपा हैं वो आते हैं और बोलते हैं कि मुझे माफ़ करना, तुम लोगों को काफ़ी देर मेरा वेट करना पड़ा। और क्या होता है, ग्रेट ग्रैंडपा जो होते हैं वो उनको ये बताते हैं कि हम लोग यहाँ पर एक रीज़न की वजह से आए हैं करके। और ग्रेट ग्रैंडपा जो होते हैं इन लोगों को चाय वाय वगैरह सर्व करते हैं। अब CEO बोलता है कि मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप यी की हेल्थ को चेक करो और मुझे बताओ कि अब ये कैसा है करके। तो ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं चाय पीते हुए कि जो लोग होते हैं वो हर दिन मरते हैं और तुम लोग जो हो किसी के मरे हुए के ऊपर बहुत दिनों तक शोक नहीं बना सकते हो।
और बोलते हैं कि टाइम जो है सब कुछ हील कर देगा। तो एक्चुअली ग्रेट ग्रैंड पा को लग रहा होता है कि ये और CEO जो है बहुत दुखी हैं उनके बेटे की डेथ से, क्योंकि जो ग्रेट ग्रैंड पा का बेटा है वो CEO का दादा है। तो इस ग्रेट ग्रैंड पा को लगता है कि CEO के जो ग्रैंडफादर है उसके डेथ की वजह से CEO अभी भी दुखी है, तो वो ये सब बोलते हैं। तो CEO बोलता है कि ग्रैंडपा जो हैं वो कहीं पे भी नहीं गए हैं, तो मैं कोई शो, शोक वोक नहीं मरा, मना रहा हूँ उनके मरने का। और उन कैसे आ, मतलब हमारा CEO याद करता है कि कैसे वो अपने ग्रैंडफादर को काम दे के आया है कंपनी का, मतलब मरने के बाद भी ग्रैंडफादर को रूरू के ड्रीमलैंड में CEO के लिए काम करना पड़ता है। और CEO बताता है कि अब तो जो ग्रैंडफादर हैं वो पहले से भी ज़्यादा हार्ड वर्क कर रहे हैं। अब ये बात सुन के हमारे ग्रेट ग्रैंडपा के मुंह से चाय निकल पड़ती है और उनकी आंखें फट जाती है और वो बोलते हैं कि क्या तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है क्या? हमारे दादाजी बोलते हैं कि जिन याओ क्या तुम्हें तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है, आओ मुझे तुमको एग्ज़ामिन करने दो करके। तो जिन याओ बोलता है कि I am fine दादा करके, और हम लोग जो है इसके बारे में बाद में बात करेंगे, मेरा यहाँ मेन कंसर्न जो है वो ये है करके। तो वो बोलता है कि आपने नहीं कहा था कि यदि ये बहुत ही हार्ड वर्क करेगा तो और उसका पब्लिक उसको प्यार करेगी तो वो आ, कुछ सालों के बाद उसका हेल्थ वगैरह अच्छा हो जाएगा। तो यदि मान लीजिए कि यदि उसकी पॉपुलैरिटी किसी रीज़न से कम हो जाती है तो क्या इससे उसके हेल्थ पे कोई फ़र्क पड़ेगा क्या? तो ये को कुछ समझ में नहीं आता है कि ये आदमी जो CEO है वो क्या बोल रहा है, बेचारा कंफ्यूज होकर सुनता है बोलता है कि इसका क्या मतलब है। तो CEO बोलता है कि मेरे पास सिर्फ तीन ही दिन है डिसाइड करने के लिए। जो मेरा कज़न है जिन हाओ, वो, वो सोचता है कि मैंने उसके फादर का रिपोर्ट किया है और वो मुझे कह रहा है कि मैं उसके फादर को जेल से बाहर निकालूं और उनकी प्रॉपर्टी को अनफ्रीज़ भी करूं करके, और यदि मैंने ऐसा नहीं किया तो वो मेरे और यी के रिलेशनशिप को दुनिया के सामने बता देगा करके। तभी यी एकदम चौंक जाता है, उसका मुंह खुला रहता है और बोलता है तो तुमने ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई और अभी क्यों बोल रहे हो, तो मुझे तुम्हें पहले ही बता देना चाहिए था।
तो तुम एक काम करो, जो भी वो करना चाहता है उसको जाके करने दो। पीपल जो होते हैं, लोग जो होते हैं, वो वैसे भी स्टार्स के बारे में गॉसिप करते हैं। वो तो ये भी बोलते हैं कि सेलिब्रिटीज़ जो है चीटिंग करते हैं और दूसरे दिन उनका डिवोर्स भी हो जाता है। और तुम्हें पता है कि एक्चुअली में बहुत ही कम बातें ऐसी होती है जो सच्ची होती है। और यदि मैं एडमिट नहीं करता हूँ कि मेरा तुमसे कुछ लेना देना है तो कोई क्या ही कहेगा। और मुझे पता है किसी को भी कुछ भी पता नहीं चलेगा। और इसके अलावा तुम्हें नहीं लगता कि हमारे फैमिलीज़ जो हैं वो इन लोगों को चुप करा सकते, तो तुम्हें इन सब की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो CEO बोलता है लेकिन यदि ऐसा कुछ होता है तो ये सारी चीज़ें तुम्हारे पॉपुलैरिटी पर इफ़ेक्ट करेंगी करके, और ये डायरेक्टली तुम्हारे हेल्थ पे भी इफ़ेक्ट करेगा, इसीलिए मुझे बहुत ही चिंता हो रही है कि करके। तो CEO दादाजी से पूछता है कि आप ये को देखिए और बताइए कि अभी ये कैसा है और क्या उसकी पॉपुलैरिटी में कुछ अप एंड डाउन आएंगे तो वो क्या वो सफ़र करेगा क्या। हाँ, और तभी दादाजी बोलते हैं मुझे ऐसा लगता है कि ये जो है अभी के लिए ठीक है, और और मुझे लगता है कि अभी जो उसका करंट स्टेटस है वो बहुत इम्पोर्टेंट है मेंटेन करना इस एक साल के लिए। और आ, मैं जो हूँ इस फैमिली ड्रामे से बहुत ही ज़्यादा बीमार सा हो गया हूँ, सिक सा हो रहा हूँ। जिन हाओ जो है वो अपने फादर की तरह है, वो कभी भी सेटिस्फाइड नहीं हो सकता है और यदि उसे जल्दी ही ग्रिप नहीं मिली तो वो अपने एक्शंस के द्वारा अपना फ्यूचर बर्बाद कर लेगा। एनीवे, और क्या तुम इस मैटर से डील करना चाहोगे क्या? तो CEO बोलता है कि चूँकि मैंने उस अंकल का रिपोर्ट नहीं किया था तो मुझे मेरे पास इसका कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है और मुझे ये भी नहीं पता है कि ऐसा क्या इन्फॉर्मेशन मिला है जिसकी वजह से जो पुलिस है वो मेरे अंकल को ले गई है करके। और मैं मेरे लिए इम्पॉसिबल नहीं है अंकल को प्रिजन से बाहर निकालना, लेकिन मैं निकालूंगा नहीं। और तो दादाजी बोलते हैं, ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं कि यदि तुमने रिपोर्ट नहीं किया तो किसने किया? तो CEO बोलता है I am sorry great grandpa, मुझे नहीं पता, लेकिन यदि कोई ऑल्टरनेटिव है तो आप मुझे बताइए, नहीं तो हम लोग मैं और ये जा रहे हैं, हम लोगों को सिटी में बहुत जल्दी पहुंचना है। और तभी दादाजी बोलते हैं, ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं कि क्या तुम थोड़ा सा काम डाउन होगे, तुम जितना भी वर्कडअप होगे उतना ही हार्डर हो जाएगा सब कुछ, और हम लोग कोई ना कोई रास्ता निकालते हैं, और ऐसा क्यों नहीं करते कि तुम लंच के लिए रुक जाओ, और अभी तक तुमने मुझे ग्रैंडफादर के बारे में कुछ बताया भी नहीं है। मतलब हमारे ग्रेट ग्रैंडपा जो हैं वो CEO के ग्रैंडफादर के बारे में पूछ रहे हैं, और ये जो CEO के ग्रैंडफादर हैं वो बेसिकली इस ग्रेट ग्रैंडपा के बेटे भी हैं।
तो ये बहुत खुश होता है और बोलता है ग्रैंडफादर जो है अब ग्रैंड मदर के साथ है और वो रूरू के ड्रीम में है और जिन याओ के पेरेंट्स भी वहाँ पर है। तो हमारे जो ग्रेट ग्रैंड पा होते हैं उन्हें बहुत झटका लगता है और फिर उनके सिर के ऊपर क्वेश्चन मार्क आ जाता है कि अब ये फिर से क्या बोल रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आता। और तभी वो सोचते हैं कि ग्रेट ग्रैंडफादर और जो फादर एक्सुरा है वो बहुत ही ज़्यादा इन दिनों में काम में बहुत मन लगा के कर काम कर रहे हैं, तो आपको ज़्यादा वरी करने की ज़रूरत नहीं है, ये ऐसा बोलता है। अब क्या होता है, हमारे ग्रेट ग्रैंड पा बड़े ही खुश हो जाते हैं और बोलते हैं मुझे भी जाना है, मुझे भी जाना है, और एकदम से उछल कूद करने लगते हैं और बोलते हैं कि ये बहुत ही अमेजिंग अपॉर्चुनिटी है हमारे फैमिली की और ये बहुत ही इनक्रेडिबल चीज़ है। जो रूलू है, रूरू है वो बहुत ही अमेजिंग किड है और मुझे भी रूरू के किंगडम में जाना है करके, तो मैं वहाँ कब जा सकता हूँ। ग्रेट ग्रैंड पा इतने एनर्जेटिक हो जाते हैं कि पूछो मत। अब CEO बोलता है कि वेल आप इस फ़ोटो को देखिए, ये जो फ़ोटो है इससे आपको पहले अपना कनेक्शन बनाना पड़ेगा। तो ग्रेट ग्रैंडपा जो होते हैं वो थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं और तभी ये समझाता है कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको ड्रीम वर्ल्ड में जाने के लिए इस फ़ोटो से कनेक्ट होना पड़ेगा और आपको रूरू को बहुत ही ज़्यादा प्यार करना पड़ेगा, नहीं तो आप रूरू के ड्रीम लैंड में नहीं आ सकते, क्योंकि रूरू के ड्रीम लैंड में वही लोग जा सकते हैं जो रूरू को जेन्युइनली दिल से चाहते हों और प्यार करते हों। और अब क्या है, बिग हेड भी है तो आपको बिग हेड को भी प्यार करना पड़ेगा, तभी आप रूरू के किंगडम में जाएंगे। और जिस दिन आप ऐसा कर लेंगे तो उस दिन रूरू आपको अपने किंगडम में ले जाएगा और आपका बहुत ध्यान रखेगा। तो ग्रेट ग्रैंडपा जो होते हैं वो फ़ोटो उठाते हैं और मन में सोचते हैं अरे इन लोगों से प्यार करना, इन लोगों से कौन प्यार नहीं करेगा, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आखिरकार बच्चे इतने क्यूट हैं और मुझे तो वैसे ही ये दोनों बच्चे पसंद हैं। तो ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं कि एक काम करो, तुम आज रात रूरू को मुझे पिकअप करने के लिए भेज देना और मैं जो हूँ उसे इस तरीके से प्यार करूँगा जैसे कि तूफ़ान होता है वैसे ही मैं उसे प्यार करूँगा करके। और वो अपनी ही तारीफ़ करने लगते हैं कि मैं कितना लकी हूँ और मेरा जो ओल्ड लाइफ है कितना लकी लाइफ है करके। अब क्या होता है, रात हो जाती है। अब जो हमारे ग्रेट ग्रैंडपा है सोचते हैं कि यदि जिनयाओ ने अपने अंकल का रिपोर्ट नहीं किया तो किसने किया होगा। और तभी उनके दिमाग में घंटी बजती है और वो अपना फ़ोन उठाते हैं और डायल करते हैं। रिंग जाती है और जब रिंग जाती है तो उनकी जो CEO के अंकल की जो छोटी बहन है वो अपने हस्बैंड के साथ टीवी में कुछ देख रही होती है और फ़ोन आता है तो वो फ़ोन उठाती है और बोलती है हाँ मैं ही थी वो जिसने उसका रिपोर्ट किया है करके। और फिर बोलती है मैं समझ गई और बोलती है कि ग्रेट ग्रैंडपा अब अब थोड़ा रेस्ट कीजिए करके। अब क्या होता है, दूसरे दिन हमारे जो दादाजी हैं वो अपना मेडिटेशन करते हैं पहाड़ में, नदी में। और तभी आ, हमारा ही जो है वो सोच बोलता है कि कैसा चल रहा है, तुमको लगता है क्या कि ग्रेट ग्रैंडपा जो है रूरू के ड्रीम में आ सकते हैं। तो रूरू भी देखता है कि दादा एक जगह पे आ, मतलब मेडिटेशन कर कर रहे हैं करके। तो रूरू बोलता है कि मैं कोशिश कर सकता हूँ, लेट्स सी कि ओल्ड ग्रैंडपा जो है वो कैसा रिस्पॉन्ड करते हैं। और वो बिग हेड को बोलता है कि चलो बिग हेड चलते हैं। अब क्या होता है, दोनों नीचे उतर के आते हैं और वहाँ पर बोलते हैं ओल्ड ग्रैंडपा ओल्ड ग्रैंडपा ऐसा करके आवाज़ लगाते हैं। और तभी हमारे जो ग्रैंडफादर होते हैं, ग्रेट ग्रैंडपा, वो सोच रहे होते हैं कि आज मैंने अपना कोर्ट यार्ड को साफ़ किया था क्या, आज मैंने फ्लावर पॉट्स की जो मरी हुई पत्तियाँ थी, मतलब हमारे जैसे पौधों में होती है ना सूखी हुई और मरी हुई पत्तियाँ, उनको कैसे हम चुन के निकालते हैं, तो वो ये सोच रहे होते हैं क्या मैंने अपने फ्लावर पॉट की पत्तियों को साफ़ किया क्या, और क्या मैंने आज कुछ मिस किया क्या, क्या मैंने आज अपनी हर्ब्स को गैदर किया क्या। और ऐसे सब करते करते ना वो सोचते हुए वो बेचारे एकदम से चौंक से जाते हैं और अपने मन में बोलते हैं कि काम डाउन काम डाउन, मुझे काम डाउन हो जाना चाहिए, बी स्टिल करके। अब यहाँ जो रूरू है और बिग हेड है वो बोल रहे होते हैं ओल्ड ग्रैंडपा, रूरू यहाँ आ गया है। अब ये सोचता है कि हो सकता है ग्रेट ग्रैंडपा जो है वो अभी भी ध्यान नहीं दे रहे, हो सकता है वो अभी तक तैयार नहीं हुए हों यहाँ आने के लिए, और ऐसा भी हो सकता है कि उन्होंने फ़ोटो को ठीक तरीके से नहीं देखा हो और उनका बॉन्ड अभी भी वीक हो और इसीलिए वो रूरू के साथ कम्युनिकेट ना कर पा रहे हो। तो CEO बोलता है लेकिन जहाँ तक मैंने देखा है हाँ, कि यदि कोई रूरू को प्यार अनकंडीशनली ना करे तो वो वैसे भी उसके ड्रीम्स में नहीं आ सकता और ये बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाता है। और यहाँ पर तो दादाजी काफ़ी रिलैक्स लग रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि दादाजी को अभी तक सेंस नहीं हुआ है करके। अब क्या होता है कि बताते हैं कि इन लोगों का जो स्पिरिट है मतलब हमारी जो आत्मा है वो टेम्पररी टेम्पररी जो होती है हमारे बॉडीज़ में उनसे उनसे रूरू के ड्रीमलैंड में आती हैं। और जो मेरे पेरेंट्स और ग्रैंड पेरेंट्स हैं वो डिफरेंट है करके। और तभी यही बोलता है कि यदि रूरू को सक्सेस नहीं मिला ग्रेट ग्रैंड पा को यहाँ लाने में तो हम क्या करेंगे? हम ज़्यादा से ज़्यादा मेरे पेरेंट्स और ग्रेट ग्रैंड पा को फिर अगली बार लेके आएँगे यदि इस बार सक्सेस नहीं मिला तो। और फिर यदि हम कुछ भी हो जाए ज़िंदगी में, हम लोग इस तरह हमेशा अपने ड्रीम्स में यहाँ पर रूरू के ड्रीम लैंड में सब लोग इकट्ठा होके मिल सकते हैं, चाहे हम कितनी भी दूर क्यों ना रहें। और हम लोग हमेशा कम्युनिकेट कर सकेंगे करके। और तभी CEO बोलता है लेकिन हमें देखना पड़ेगा ये काम करेगा कि नहीं। आ, तभी दादाजी हैं जो हमारे ग्रेट ग्रैंडपा हैं वो सोच रहे होते हैं कि ये कितना स्ट्रेंज है, मैं अभी तक रिलैक्स नहीं कर पा रहा हूँ। और तभी बोलते हैं नहीं नहीं मुझे इतना इम्पेशेंट नहीं होना चाहिए, मुझे थोड़ा पेशेंस से काम लेना चाहिए। और उसी वक्त में फिर से रूरू की आवाज़ आती है कि ओल्ड ग्रैंडपा क्या आप हमें देख सकते हैं, सुन सकते हैं। और तभी ग्रैंडफादर सोच रहे होते हैं कि सच में मुझे अपने सारे थॉट्स को अबंडन कर देना चाहिए, मतलब अपने सारे थॉट्स को अपने दिमाग से निकाल देना चाहिए और मुझे कामली अपना ध्यान लगाना चाहिए करके। अब क्या होता है, रूरू वहाँ आता है और दादाजी को इधर उधर हिलाने डुलाने लगता है और बोलता है कि दादाजी आप मुझे सुन सकते हो क्या? और तभी बोलता है क्या ये सच में हमारे लिए ठीक है इस तरीके से व्यवहार करना, और ये थोड़ा इम्पोलाइट सा लग रहा है ना, जैसे रूरू कैसे दादाजी को इधर उधर हिला डुला रहा, रहा है करके। तो CEO बोलता है ये सब कुछ मैटर नहीं करता है, हम लोग तो वैसे भी ड्रीम में है ना। तो तभी दादाजी की आंखें अचानक से खुल जाती है और वो सोचते हैं खोलने के बाद कि मैं बिल्कुल भी रिलैक्स नहीं हो रहा हूँ और मुझे समझ में नहीं आ रहा है कौन मेरे पीठ के पीछे ऐसे पटर पटर बात कर रहा है। और तभी उन दादाजी को ना दो लोगों का चेहरा दिखाई देता है और ये दो चेहरे बिग हेड और रूरू के होते हैं और दादाजी के एकदम जस्ट पास आंखों के ये दोनों बच्चे खड़े होते हैं और दादाजी ये देख के थोड़ा सा चौंक जाते हैं। और तभी रूरू दादाजी को अपनी उंगली दिखाता है और पूछता है कि ये कितनी उंगलियां हैं, तो दादाजी थोड़े कंफ्यूज तो होते हैं फिर भी जवाब देते हैं कि तीन। और फिर रूरू पूछता है कि मैं कौन हूँ, तो दादाजी बोलते हैं रूरू। तो फिर रूरू खुश हो जाता है और बोलता है ठीक है ठीक है, अब आप जाग गए हो करके। और ऐसे ही बिग हेड भी खुश हो जाता है और दादाजी जो है इधर उधर देखने लगते हैं। मतलब दादाजी रूरू के किंगडम में आ तो बहुत पहले ही चुके थे, लेकिन किंगडम में वो जब आते हैं तो वो सो सोते हुए आते हैं, लेकिन किंगडम में आने के बाद सब लोग जागे हुए होते हैं। लेकिन दादाजी जो थे वो तब भी मेडिटेशन में ही लगे हुए थे, उन्हें लग रहा था कि वो अभी तक किंगडम में पहुँचे नहीं हैं।
तो दादाजी रूरू का हाथ पकड़ते हैं और बोलते हैं कि रूरू, क्या ये तुम्हारा ड्रीम किंगडम है क्या? तो रूरू बोलता है, रूरू यहाँ पर आपको लेने आया है और अब आप मुझे देख सकते हो तो मैं आपको यहाँ से लेके जाता हूँ। तो दादाजी पूछते हैं कि तुम मुझे कहाँ ले जा रहे हो? आ, क्या हम तुम्हारे किंगडम में जा रहे हैं? तो दोनों बच्चे बोलते हैं हाँ। और एक पोर्टल में से यी और CEO भी देख रहे होते हैं। तो और दादाजी सोचते हैं अपने मन में तो ये सच में सच था और और मैं अपने ड्रीम्स में एक्चुअली में जागा हुआ हूँ। और अब मैं अपने राइट माइंड में भी हूँ मतलब मुझे कोई गलत फहमी नहीं हुई है और मैं वाकई में रूरू के किंगडम में जा रहा हूँ। और तभी वो वहाँ पहुँचते हैं और देखते हैं यी और CEO को और वहाँ पर बोलते हैं, देखा मैंने तुम्हें कहा था ना कि मेरा जो लव है वो टॉर्नेडो से भी ज़्यादा बड़ा है करके, मतलब तूफ़ान से भी ज़्यादा है। और ये बोल के वो बहुत खुश होते हैं और ज़ोर ज़ोर से हँसते हैं और बोलते हैं कि मैंने इतना सुंदर पहले कोई जगह नहीं देखी है और ये पक्का इमॉर्टल रिलीम होगा करके। और तभी क्या होता है, हमारे CEO के दादाजी अपने पापा के, मतलब ये जो अभी अभी ग्रेट ग्रैंड आए हैं, उनके पैर पकड़ लेते हैं और बोलते हैं कि डैड आप फाइनली यहाँ पर आ गए। और तभी हमारे दादाजी बोलते हैं हाँ ये मैं ये बिल्कुल यहाँ पर आया हूँ और ये मुझे लगता है कि इमॉर्टल रिलीम है करके। और और तभी जो उनका बेटा है, मतलब हमारे दादाजी जो अभी अभी यहाँ पर आए हैं, वो बोलते हैं कि जिन्याओ ना हमसे यहाँ पर मेरे से और एक्सुरान से बहुत ही काम ले रहा है, हमें बहुत ही हार्ड टाइम मिल रहा है और प्लीज़ आप डैड उसको बोलिए ना कि हमें जाने दें। और तो CEO के फादर भी बोलते हैं यस ग्रैंडफादर आप ग्रैंडपा आप बोलिए ना कि हमें यहाँ से जाने दें, हम इस तरीके से और नहीं बर्दाश्त कर सकते, हम लोगों को भी काम करने से छुट्टी मिलनी चाहिए। अगर लेकिन ग्रेट ग्रैंडपा कहाँ किसी की सुनने वाले हैं, वो तो अपने ही बेटे को एक लात मार देते हैं और बोलते हैं तुम लोग मेरे रास्ते से हट जाओ लड़को, और खुशी खुशी आगे बढ़ते हैं, एकदम खुश होते हैं। तो सी और ई को भी समझ में नहीं आता कि आखिर क्या क्या चल रहा है। ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं कि मैंने इतने समय तक मेडिटेशन किया, सब कुछ किया, वो किस लिए किया? ये रूरू के किंगडम में और आने के लिए ही किया। यहाँ पर जो है मेरा पूरे लाइफ का प्रिपरेशन एकदम से दिखाई दे रहा है, जैसे कि इमॉर्टल रिलीम है करके। लेकिन सी और ई को कुछ समझ नहीं आ रहा होता है, लेकिन फिर भी वो लोग हंस रहे होते हैं करके। और तभी वहाँ पर पूछते हैं, एक मेनू चार्ट होता है और वो लोग पूछते हैं कि आपको क्या खाना है करके, आ, क्या खाना है, what do you want to eat. और वहाँ पर दूसरा न्यूज़ भी होता है कि यहाँ आजकल टेक टेक इंडस्ट्री से रिलेटेड क्या न्यूज़ है करके, ये कोई वेबसाइट पे इंटरनेट पे हर तरह का न्यूज़ दिखा रहे होते हैं। और तभी CEO का कज़न बोलता है कि मुझे कुछ तो करना पड़ेगा और जिनयाओ को कोई लेसन सिखाना पड़ेगा, मतलब किसी भी तरह वो जिनयाओ हमारे CEO से ये बदला लेना चाहता है। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि दादाजी बहुत ही खुश हो रहे होते हैं, हमारे ग्रेट ग्रैंडपा बहुत ही खुश हैं और वो बोलते हैं कि ये कितना अमेजिंग है और मुझे जो है यहाँ पर जाना है। और उनकी जो बहू होती है वो बोलती है ठीक है, यानी दादा ग्रेट ग्रैंडपा के जो बेटे हैं उनकी वाइफ बोलती है ठीक है चलते हैं। अब क्या होता है, CEO के फादर और CEO की मदर और हमारे CEO के दादा, ये उनकी वाइफ और हमारे ग्रेट ग्रैंडपा, सब लोग एक ट्रेन जैसी फेरी व्हील्स में बैठते हैं और बोलते हैं कि हमें बहुत ही ज़्यादा ऊंचाई वाली जगह पे चढ़ना है और फिर से हम लोग चलेंगे करके। तभी जो ग्रेट ग्रैंडपा का बेटा है यानी हमारे दादाजी, वो बोलते हैं कि आपको पता है कि मेरे मुझे दिल का प्रॉब्लम है करके। तभी ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं कि ये जो है ये एक हमारे जीवन में कल्टीवेशन का पार्ट है करके, और तुम्हें जो है इस रिलीम में स्टिमुलेशन की ज़रूरत है और तुम्हें ये सीखने की ज़रूरत है और तुम्हें ये सीखना चाहिए कि कैसे तुम्हें स्टेडी एज ए रॉक होना चाहिए। तुम अपने कोर फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग करो और तुम जो हो कोर फाउंडेशन के बिल्कुल भी पास नहीं हो। अब जो हमारे दादाजी हैं वो एक्चुअली में सब कुछ ज्ञान जो है वो मेडिशन मेडिटेशन से रिलेटेड देते हैं। तो वो यहाँ पर अपने बेटे को ये ज्ञान दे रहे होते हैं। तभी उनका बेटा बोलता है कि डैड इसका कुछ भी लेना देना कल्टीवेशन से नहीं है, आप सिर्फ ये कहो कि आप अभी गेम्स खेलना चाहते हो और आप जो हो ना एम्बेरस हो ये एक्सेप्ट करने से कि आपको यहाँ पर आके गेम्स खेलने हैं। तो उनकी बहू बोलती है चलो चलो चलते हैं और ज़ोर ज़ोर से हंसती है। अब हमारा रूरू और बिग हेड भी तैयार होते हैं और बोलते हैं लेट्स गो। अब यहाँ पर दिखाते हैं एक बड़ा सा झूले जैसा जिसके अंदर जो ट्रेन है वो चले पड़ी है और नीचे हमारे CEO और ये बैठ के नीचे से ऊपर देख रहे हैं। अब क्या होता है कि CEO और ये जो साथ में बैठे हैं वो एक दूसरे को देखते हैं और ये बोलता है कि जिन याओ तुम बहुत पूरे दिन भर से थोड़ा सा वियर्ड सा बिहेव कर रहे हो, क्या तुम इस वजह से ऐसा बिहेव कर रहे हो क्योंकि तुमने हॉट सर्च पे देखा कि कैसे लोगों ने हमारे बारे में लिखा है करके और तुम्हारे भाई ने कुछ खबर रिलीज़ करी है करके। तो CEO बोलता है कि हाँ मुझे ये सारी चीज़ें थोड़ा सा अनईजी सा फील करा रही है। दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं और बोलते हैं मतलब।
CEO बताता है कि मुझे पता है कि जिन हाओ जो है वो कुछ ना कुछ ऐसा करेगा, उसने मुझे वार्निंग दिया था। यदि मैंने कोई एक्शन नहीं लिया तो वो अपने ऐसे डर्टी गेम्स खेलता रहेगा और यदि उसने हमारा रिलेशनशिप जो है एक्सपोज पूरी तरीके से कर दिया तो मुझे डर है कि कुछ हो जाएगा। तो ये जो है वो बोलता है कि तुम्हें इतना भी डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आ, मुझे जो है मेरे पास अब तुम हो, मेरे पास पूरी फैमिली है और मैं रूरू को और बिग हेड को हम लोग मिलके प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अब जो हम हैं एकदम परफेक्ट परफेक्टली आसानी से और इजी जीवन व्यतीत कर सकते हैं। तो यदि हमारा रिलेशनशिप एक्सपोज भी हो जाता है तो मुझे किसी से डर नहीं है। तो CEO बोलता है ये सिर्फ मैटर एक्सपोजर का ही नहीं है, इससे तुम्हारी पॉपुलैरिटी पे भी इफ़ेक्ट होगा और हो सकता है इससे तुम्हारी हेल्थ पे भी असर पड़े करके है। और मैं बस इतना चाहता हूँ कि ये एक साल अच्छे से निकल जाए और मुझे फिर कुछ चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये CEO को समझाने की कोशिश करता है कि तुम कुछ ज़्यादा ही चिंता कर रहे हो, मैं इतना भी कमज़ोर नहीं हूँ और ये जो सारे टॉपिक्स हैं वो वैसे भी टेक डाउन कर लिए जाएंगे और कोई भी इस चीज़ के बारे में केयर नहीं करेगा। और यदि हमारा रिलेशनशिप के बारे में किसी को पता भी चल जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम अभी भी ठीक हैं, आगे भी ठीक रहेंगे। और वो CEO को हाथ पकड़ता है और उसके ऊपर लदने लगता है और बोलता है तो तुम्हें कुछ भी इस तरह की चीज़ से रिलेटेड क्या कहते हैं चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग कोई ना कोई प्लान सोचेंगे और दोनों मिलके उस पर वर्कआउट करेंगे, तो बहुत ज़्यादा प्रेशर अपने ऊपर मत लो। तो CEO किसी भी तरह थोड़ा बहुत कन्विंस हो ही जाता है। अब ये बोलता है कि तुम थोड़ा रिलैक्स करो और हमें भी हमें बहुत ज़्यादा अनकॉन्शियस होने की ज़रूरत नहीं है। और ऐसा कह के वो CEO के गाल पे एक किस करता है। अब CEO और ये ब्लश करते हैं और दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। अब दूसरा दिन होता है जहाँ पर हमारे रैन रैन को और उसके मैनेजर को दिखाते हैं। और रैन रैन बोलता है मैं बहुत ही जीनियस हूँ और जब ये का बॉयफ्रेंड आएगा हम उसे हेल्प करेंगे, मैं बिल्कुल भी हेजिटेट नहीं करूँगा और मैं उसे बिल्कुल मदद करूँगा। और बोलता है कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं यही को हेल्प करूँगा और मैं जो हूँ हेडलाइंस बनाने में बहुत ही माहिर भी हूँ, तो ये सब मेरे ऊपर छोड़ दो। CEO और CEO का मैनेजर रैन रैन की बातें सुनता है और मैनेजर बोलता है कि ठीक है, लेकिन उतने में रैन रैन फिर से बोलता है कि मैं लेकिन आपको एक बात बताना चाहता हूँ जो कि बहुत शॉकिंग है। और वो बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि वो मुझे मिले करके। तो CEO और उसके मैनेजर को समझ में नहीं आता है कि क्या बोलना चाह रहा है। यानी कि हमारा जो रैन रैन है वो खुद के मैनेजर को पसंद करता है और वो चाहता है कि जो उसका मैनेजर है वो उस उसके साथ मतलब उसका रिलेशनशिप लवी डवी हो जाए करके।
और तभी रैन रैन बोलता है आइसक्रीम खाते हुए कि मैं बहुत ही हैप्पी हूँ इस वक्त। और समवन मेरे नेक्स्ट में आके खड़ा हो हो करके। और मैं जो हूँ उसके बाद एकदम फॉल इन लव हो जाऊँगा मतलब मैं भी लव में पड़ जाऊँगा। और मैं जो हूँ अपने कैरियर के एकदम हाई पॉइंट पे हूँ और मेरा जो फ्यूचर है वो ठीक ठाक है और अभी इसका डाउनफॉल भी नहीं आया है। और मैं कभी भी रिग्रेट नहीं करता हूँ जो भी मैं डिसीज़न लेता हूँ। और फिर रैन रैन पोजेस देने लगता है और खुश होता है, बोलता है come on come on rumours बनाओ। और मैं एक भी सिंगल रूमर्स को डिनाई नहीं करूँगा, कम ऑन करके लेट मी सी कि कितने सारे लोग मेरे रिलेशनशिप पे बिलीव करते हैं और हमें ब्लेसिंग देंगे करके। और तभी वो फ़ोन में उठा के देखता है कि क्या लोगों ने कहा है। लोग कहते हैं कि ये तो बिल्कुल भी रोमांटिक जैसा नहीं लग रहा है, रैन रैन जो है वो तो सिर्फ गुड फ्रेंड है और उनके बीच का इंटीमेसी है, ऐसा दिख रहा है। और तभी दूसरी लड़की बोलती है हाँ तुम सच कह रही हो करके। अब दिखाते हैं कि बाई एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में मोमो जो होता है वो बैठा हुआ होता है और वो देख रहा होता है और वो सोचता है कि आदमी कितने ह्यूज फ़ैन है इसके। जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है वो उसमें मैं पचास सालों से, लेकिन मैंने ऐसी चीज़ कभी नहीं देखी। और तभी वो ये से बात करता है और बोलता है कि तुम बहुत ही इनक्रेडिबल हो ये, और तुम्हारा नाम हिस्ट्री में लिखा जाएगा। मैंने कभी नहीं सोचा था कि जिनयाओ जो है वो तुम्हारे लिए इस तरीके से आ, मतलब कवर अप करेगा। मतलब जिनयाओ ने जो रैन रैन से हेल्प मांगी कि वो लोग अपना झूठी रूमर्स फैलाएं अपने प्यार मोहब्बत के कारण, तो लोगों का ध्यान यी के ऊपर नहीं आए और यी पे ध्यान नहीं आएगा तो उसकी पॉपुलैरिटी कम नहीं होगी और यी के हेल्थ पे भी कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा करके। हमारे जो ग्रेट ग्रैंडपा हैं, दिन हो चुका है, सवेरे हो चुकी है, लेकिन अभी भी सो रहे हैं। और तो उनके जो डिसाइपल्स होते हैं, मतलब उनके शिष्य जो होते हैं, वो आते हैं और बोलते हैं कि हमारे जो मास्टर हैं वो अब बुढ़े हो गए हैं, बुढ़े हो चुके हैं और वो जो है सिर्फ पाँच से सिक्स छः घंटे ही सोते हैं, बट अभी तो वो दो दिन से सो रहे हैं, तो तुम्हें क्या लगता है उन्हें क्या हो गया, ये थोड़ा सा अनयूजुअल नहीं है क्या? तो उनका दूसरा शिष्य बोलता है हाँ ऐसा तो लग रहा है कि कुछ तो प्रॉब्लम है। तो उनका दूसरा शिष्य बोलता है कि क्या हमें उठाना चाहिए, और देखो अभी क्या कहते हैं आफ्टरनून हो रहा है, हमारे जो मास्टर हैं वो नॉर्मली इस टाइम तक ताइची राउंड जो है वो ख़त्म कर लेते हैं। मतलब उनके जो ये ग्रैंड ग्रेट ग्रैंड पा हैं हमारे, वो अपना ताइची वाइची में जो प्रैक्टिस करते हैं।
वो अपने शिष्यों को सिखाते हैं तो अधिकतर उनकी दिनचर्या में वो ये सारी प्रैक्टिस दिन के टाइम में करते हैं। लेकिन आज वो उठे नहीं हैं दो दिन से। और वो लोग बोलते हैं कि हाँ और कैसे वो ये सब प्रैक्टिस करने के बाद खाना खाने का वेट करते हैं। अब हमारे जो ग्रेट ग्रैंडपा हैं वो प्रैक्टिस करते हैं और प्रैक्टिस करने के बाद उन्हें भूख लग जाती है और वो फट से आके कुछ ना कुछ चोरी छुपे खाते रहते हैं और उनके शिष्य जो हैं वो दरवाजे के पीछे से उनको देखते रहते हैं। तो उनका एक और एक शिष्य बोलता है कि लेकिन ये सब मैटर नहीं करता है, देखो इनके एक्सप्रेशन कैसे हैं, ये नींद में हंस रहे हैं और अपनी डॉटर इन लॉ को याद कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि क्यों ना हम एक बार और खेले करके। तो सारे के सारे जो शिष्य होते हैं वो एकदम से दूर हो जाते हैं और उनको समझ में नहीं आता वो कैसे रिएक्ट करें। और तभी वो लोग सोचते हैं ये किस तरह का सीक्रेट है, जो मास्टर है वो। और फिर जो उनका सबसे सीनियर शिष्य होता है वो बोलता है हमें लगता है कि हमें यहाँ से जाना चाहिए और हमें भूल जाना चाहिए जो कुछ हमने देखा। तो उनके छोटे शिष्य बोलते हैं यस सर। और तभी उन दूसरा शिष्य बोलता है कि हो सकता है हमारे मास्टर को स्लीप टॉकिंग डिसऑर्डर हो गया हो और वो ड्रीम लैंड में और मतलब अपने ड्रीम्स में किसी से बात कर रहे होते हैं। और तभी वो सुनते हैं कि कैसे ग्रेट ग्रैंडपा यानी उनके मास्टर बोल रहे हैं कि मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा, मुझे अभी तक आ, मेरी इच्छा पूरी नहीं हुई, मुझे अभी तक मन नहीं भरा, मुझे अभी भी और फन लेना है और मैं नहीं जाऊंगा। और बोलते हैं I want more, I want more, मुझे और भी खेलना है। अब इनके जो शिष्य होते हैं उनको समझ में नहीं आता वो किस तरीके से रिएक्ट करें और उन्हें बड़ी शर्म भी आ रही होती है क्योंकि कभी भी उन्होंने अपने मास्टर को ऐसी बचकानी हरकत करते हुए नहीं देखा होता है। तभी उनका छोटा शिष्य बोलता है तो हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें एम्बुलेंस को बुलाना चाहिए, ये बहुत ही सीरियस दिख रहा है करके। तभी वो लोग इमरजेंसी हॉटलाइन में कॉल लगाते हैं और बोलते हैं कि इमरजेंसी, और वहाँ से आवाज़ बोलते हैं कि कौन बोल रहा है। उतने में जो ग्रेट ग्रैंडपा हैं वो उठ जाते हैं और उठने के बाद एकदम बैठते हैं और फिर वो एकदम खुश हो जाते हैं और बोलते हैं हेलो हेलो गुड डे, और ऐसा करके वो बोलने लगते हैं। अब उनके जो शिष्य हैं और वो एकदम से घबरा जाते हैं क्योंकि जो उनके मास्टर हैं हमारे ग्रेट ग्रैंडपा वो एकदम एनर्जेटिक होते हैं और झटके से इधर उधर उठ रहे होते हैं। तो वो अपने मास्टर को बोलते हैं कि मास्टर आप केयरफुल रहो, एकदम केयरफुल रहो, आप गिर सकते हो करके। और क्या कहते हैं जो मास्टर हैं वो कहाँ सुनने वाले हैं, वो उन शिष्य उनको बोलते हैं कि आप अपने लिगमेंट्स को तोड़ मोड़ लोगे यदि आप इतनी एक्सरसाइज ऐसे झटके से उठोगे तो, लेकिन बड़े कंफ्यूज हो रहे होते हैं। और बोलते हैं आप अपना लेफ़्ट लेग मत उठाओ इतनी ऊपर करके। तो दादाजी बोलते हैं, ग्रेट ग्रैंडपा बोलते हैं कि तुम अपना बिज़नेस देखो। और तभी दूसरा बोलता है कि मास्टर को स्टॉप करो, मास्टर उठने के बाद से ये किस तरीके का बिहेवियर कर रहे हैं। और वो बोलते हैं कि मास्टर आप अपने आर्म्स को देखो, मास्टर मास्टर करते हैं क्योंकि मास्टर जो है कुछ सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। मास्टर बहुत एनर्जेटिक है और सारी बचकानी हरकतें किए पड़े हैं।
और तभी मास्टर बोलते हैं कि इतना ग्रेट फील हो रहा है मुझे इतने दिनों के बाद, और इतना तो मुझे कभी भी कंफर्टेबल फील नहीं हुआ। मेरी डॉटर इन लॉ जो है वो वाकई में कुछ है। अब क्या होता है, मास्टर यानी इनके ग्रेट ग्रैंड पा और इनके मास्टर जब ड्रीम लैंड में होते हैं तो अपनी बहू के साथ में बहुत खेलते हैं और फेरी व्हील्स में भी बैठते हैं और बार बार बोलते हैं कि एक बार और, एक बार और हम ये झूला झूलेंगे। और अपने मन में सोचते हैं कि एक्सएल जो है वो हमेशा जो है कीप अप कर पाती है मेरे साथ, वो वाकई में बहुत ही टैलेंटेड और यंग लेडी है। लेकिन इनके जो शिष्य होते हैं, डिसाइपल्स होते हैं, उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा होता है कि इनके मास्टर क्या बात कर रहे हैं। और तभी मास्टर बोल बोलते हैं कि ठीक जैसा मैंने सोचा था, रूडू का किंगडम जो है बहुत ही स्पिरिचुअल एनर्जी से भरा पड़ा है, जिसकी वजह से मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। और मेरे अंदर जो मेरी कल्टीवेशन मैंने इतने समय तक की है और वो बहुत ही और ज़्यादा नरिश हो गई है और मेरे में एनर्जी बहुत फूट फूट के भर गई है। और ये एक बहुत ही रेयर प्लेस है और बहुत अच्छी प्लेस है और मैं जो हूँ अपर वर्ल्ड तक में ऊंचाइयों में छू सकता हूँ। मेरा जो लेज़ी बेटा है और जो मेरा ग्रेट ग्रैंड सन जिनयाओ है, उन्हें भी मैं ये सब सिखाऊंगा। और तभी मास्टर पूछते हैं कि अब सोने का वक्त कब होगा? तो उनके शिष्य एकदम कंफ्यूज हो जाते हैं कि मास्टर अभी तो आप उठे हो और आप वापस सोना चाहते हो, आप ऑलरेडी इतने समय से सो रहे हो और अब आपको फिर से सोना है करके। अब दिखाते हैं दूसरी तरफ हमारी स्टेप दादी यानी हमारे दादाजी की सेकंड वाइफ जो कि ज़मीन पे गिरी पड़ी हैं और वार्डन पूछती है कि तुम्हारे साथ क्या गड़बड़ी है और क्या तुम ये फेक कर रही हो इस तरह गिर पड़ के। तो वो बोलती है कि उठो उठो, ये कोई ड्रामा करने वाली जगह नहीं है, उठो। और वो बोलती है समबडी हेल्प मी। और जो ओल्ड लेडी है वो फेंट हो गई है। अब एंबुलेंस आती है, एंबुलेंस ओल्ड लेडी को लेने के लिए आई है और उसके घर में फ़ोन करते हैं। उनकी छोटी लड़की फ़ोन उठाती है और बोलती है हेलो, और सुनती है फ़ोन पे खबर कि उनकी माँ जो है वो फेंट हो गई है। और ऐसा करके वो पूछती है व्हाट, और फिर क्या होता है हॉस्पिटल दिखाते हैं। हॉस्पिटल में उनकी माँ ऐसे बिस्तर पर पड़ी होती है और फिर उसे होश आता है, वो अपनी आंखें खोलती है और वो तभी उनकी बेटी बोलती है कि थैंक गॉड मॉम, आप जो फाइनली उठ गई हो करके। सारे बच्चे, उनकी बड़ी बेटी और छोटी बेटी वहाँ पर हाजिर होते हैं और बोलते हैं कि उनकी माँ बोलती है क्या मैं हॉस्पिटल में हूँ? तो उनकी बड़ी बोल बेटी बोलती है हाँ आप हॉस्पिटल में हो, आप कुछ दिनों से कोमा में थी, मतलब बेहोश पड़ी हुई थी और आप अपने स्लीप में कुछ कुछ बड़बड़ा रही थी और आपने तो हम लोगों को चिंता में डाल दिया। तो उनकी जो माँ होती है बड़ी खुश होती है और बोलती है फाइनली फाइनली मैं जेल से बाहर आ गई, और उनके आंखों में से आंसू निकलते हैं और बहुत ज़ोर ज़ोर से हंसती है करके। उनकी बड़ी बेटी बोलती है कि मॉम आप जस्ट अभी उठी हो, अपना स्ट्रेंथ जो है वो बचा के रखो, ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है इस तरह से इमोशनल होना। तो उनकी माँ बोलती है नहीं मैं बहुत ही खुश हूँ, और अपनी बेटी से बोलती है कि यून लिंग, अब मुझे ये बताओ पुलिस ने क्या कहा है करके, क्या मुझे वापस से प्रिजन में जाना पड़ेगा यदि मैं डिस्चार्ज हो जाऊंगी तो? यदि ऐसा है तो मैं कभी भी नहीं जाऊंगी, मैं कभी भी प्रिजन में वापस नहीं जाऊंगी करके। तो उनकी बेटी बताती है कि मॉम आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, आप बेल पे छोड़ी गई हो और अब आप अपने ट्रायल का वेट कर सकती हो और आप जो हो अब थोड़ा इजी इस चीज़ को ले आओ और यूयान और मैं यहाँ पर हूँ। मतलब इनकी जो छोटी बेटी और बड़ी बेटी है वो दोनों बोलती हैं कि हम आपके लिए यहाँ पर हैं। तो इनकी माँ बोलती है ग्रेट और ग्रेट, ये बहुत ही ग्रेट बात है और मैंने फाइनली मैं इस तरीके से यहाँ से बाहर निकल गई हूँ करके। तभी इनकी छोटी बेटी जो है वो सोचती है कि मुझे बड़ा ही वियर्ड फील हो रहा है और कि कैसे ये पॉसिबल हो सकता है कि मैं सेम पोजीशन में हूँ जैसे डैड कभी एक पोजीशन में हुआ करते थे। और मुझे ऐसा लगता है कभी-कभी कि मैं अपने फादर के लिए अभी भी काम कर रही हूँ करके, क्योंकि ये जो जितना भी ड्रामा होता है वो सारे ड्रामे से अभी तक इनके फादर यानी हमारे दादाजी ग्रेट सॉरी ग्रैंडपा डील कर रहे होते हैं, लेकिन अब ये इन सारे ड्रामों से हमारी छोटी आंटी को डील करना पड़ रहा है। अब दिखाते हैं रूरू का किंगडम, जहाँ पर जो हमारे ग्रैंडपा हैं वो बोलते हैं कि जब मैं ज़िंदा था तब मैं कम से कम सो सकता था, अब तो मैं सो नहीं सकता हूँ और मैं तो अब सारा दिन काम करता हूँ और ये लोग जो है मुझे बहुत ही ज़्यादा टॉर्चर करते हैं, पूरी रात टॉर्चर करते हैं। मतलब देखो ये और CEO और जो उनके ग्रेट ग्रैंडपा है वो कैसे गेम्स खेल रहे हैं पीछे, लेकिन हमारे दादाजी अभी भी काम कर रहे हैं और उनकी आंखों में से ऐसे आंसू निकल रहे हैं फुहारे की तरह। तभी उनकी वाइफ आती है और बोलती है कि तुम्हें ये एक बहुत अच्छा चांस मिला है रिपेंट करने का, तो इसे तुम अपना पे बैक टाइम समझो। जो तुमने इतने सालों से जो बुरे काम किए हैं ना, समझ लो ये तुम उसी के कर्मों का फल भुगत रहे हो करके। तो जो ग्रेट ग्रैंडपा होते हैं वो बोलते हैं I am sorry, अब मैं दोबारा ऐसा कभी होने नहीं दूंगा करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि CEO को एक फ़ोन आता है और CEO बोलते हैं कि मैं समझ रहा हूँ, थैंक यू आंट यूयान, यानी CEO को उनकी छोटी आंट का फ़ोन आता है और वो अपनी छोटी आंट को धन्यवाद करते हैं। और तभी एक और एक फ़ोन आता है उनके मैनेजर को और मैनेजर बोलता है कि मुझे अभी अभी खबर मिली है कि लेडी डू जो है वो बीमार पड़ गई है और उसे बेल पे छोड़ दिया गया है। लेडी डू यानी हमारी CEO की second grand mother, step grand mother जो अभी हॉस्पिटल में है वो। तो CEO बोलता है मुझे पता है, मेरी आंट ने अभी अभी मुझे कॉल किया था करके। तो मैनेजर बोलता है कि हमें अब नेक्स्ट क्या करना चाहिए, ये हमारे लिए बहुत डिफ़िकल्ट हो जाएगा उसे वापस प्रिजन में भेजना यदि वो एक बार बाहर आ जाएगी तो। तो CEO बोलता है कि वैसे भी वो सेवेंटी फाइव ईयर्स ओल्ड हो गई है और उसने अपने बीस साल जो हैं ऐश और आराम में बिता दिए हैं और अब वो एक पुअर हेल्थ में है। और जो जज है वो जो है अब मोस्ट प्रोबेबली उसको कम सज़ा देगा और वो लोग चाहते हैं कि मैं एक लेटर लिख दूँ कि उन मतलब इनको वापस जेल में ना जाना पड़े करके। तो CEO सोचता है कि अब क्या करे और CEO बोलता है कि मुझे आ, मैं बस इतना चाहता हूँ कि मेरे फादर को जस्टिस मिले किसी भी तरह। और लेकिन मुझे कोई भी परवाह नहीं है कि वो बाहर रहे या कहीं पे भी रहे, लेकिन मैं बस ट्राई करना चाहता हूँ उसे सज़ा देने का और दिलाने का। तभी ये बोलता है कि क्या प्रॉब्लम है, और ये सोचता है कि CEO थोड़ा सा अनहैप्पी सा दिख रहा है करके। तो CEO बोलता है नहीं नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसा कह के वो बस मुस्कुरा के ये को जवाब देता है। ओके गाइस, ये जो चैप्टर है ये इस अभी तक की स्टोरी के बीच में एक एक्स्ट्रा चैप्टर है जो मैं समझा दे रही हूँ। ये हमारे मोमो की और मिस्टर लिंशी की साइड स्टोरी है जो बीच में ही दे दी गई है। अधिकतर आप लोग देखते होंगे कि पूरी कहानी ख़त्म होने के बाद एक्स्ट्रा कुछ पार्ट्स होते हैं, लेकिन इन लोगों ने बीच बीच में कुछ एक्स्ट्रा पार्ट दिए हैं तो वो मैं आगे समझा रही हूँ। तो आप इसको सी और ई के साथ मत कनेक्ट करना, ये टोटली डिफरेंट पार्ट है। अब एक बिस्तर दिखाते हैं जहाँ पर कपड़े इधर उधर फैले हुए हैं और हमारा जो मुँह है वो अपने सिर पे हाथ लगाता है और लेटा हुआ है और बोलता है कि मेरा सिर और जो मेरी बैक है वो बहुत ही दुख रहा है करके। मुझे ऐसा लगता है कि मैंने कल रात को बहुत पी ली होगी और मुझे ऐसा अगली बार होने नहीं देना चाहिए। अब जब वो लेटा होता है तो वो क्या देखता है, उसके बाजू में ही अपना लिंशी लेटा हुआ है और मोमो सोचता है ये कितना वेस्ट ऑफ टाइम था, लेकिन जैसे ही वो लिंशी को देखता है उसकी आंखें फटी की फटी देख रह जाती है। वो लिंशी का मुस्कुराता हुआ चेहरा देखता है और वो शीलिन शीलिन चिल्लाने लगता है और तभी उसे एहसास होता है कि वो लिंशी के घर में है और वो देखता है नीचे कपड़े उठा के, मतलब चादर को उठा के देखता है कि उसने जो पैजामा पहना हुआ है वो भी लिंशी का पहना हुआ है। तो वो सोचने लगता है कि कल रात को कुछ हुआ था क्या मेरे और लिंशी के बीच में। और तभी बहुत कोशिश करता है वो सोचने की, अपनी आंखें वाँखें चढ़ा के, लेकिन उसे कुछ भी याद नहीं आता है। अब क्या होता है कि आ, वो सोचता है कि मुझे ऐसा लगता है और मैं बता सकता हूँ कि डेफिनेटली कल रात को कुछ हुआ है, और लेकिन जो लिंशी है उसको तो बहुत साफ़ सफाई पसंद है और जब भी वो अनड्रेस होता है तो वो अपने क्लोथ्स को एकदम नीटली फोल्ड करके रखता है, लेकिन ये कपड़े तो इधर उधर फैले हुए हैं। और देखो ये कितना मैस हो रखा है और आ, सोचो हम लोग कितनी जल्दी में थे कि हमने अपने कपड़े इधर उधर फेंक दिए। और मुझे ऐसा लगता है इसी वजह से लिंशी को टाइम नहीं मिला होगा हमारे कपड़ों को उठा के फोल्ड करके रख रखने के लिए। लिंशी अभी भी बिस्तर में लेटा होता है।
और तभी मोमो सोचता है कि मैं कैसे लिंशी को उठाऊं करके, क्या मुझे कल रात को जो कुछ हुआ उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए क्या। मतलब हमारा मोमो जो है सब गलत चीज़ें ही इमेजिन कर रहा है कि उसके और उसके बीच में कुछ इंटीमेट सीन हुआ है करके, और अपने मन में सोचता है कि मुझे वाकई में लिंशी की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए और मुझे अपना प्रॉमिस रखना चाहिए करके। और ये सोच के वो बड़ा खुश होता है और हा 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 करके हंसने लगता है। अब क्या होता है, उसे कुछ तो भी हिलता हुआ दिखाई देता है बेडशीट के अंदर और वो सोचता है कि अरे देखो ये अभी भी अप हो गया है और अभी भी प्रिटेंड कर रहा है कि ये सो रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि लिंशी को जो है शर्म आ रही है करके। और तभी वो देखता है कि कोई चीज़ जो है हिल डुल सी रही है और कोई चीज़ उभरी हुई सी भी दिखा रही दिख रही है और वो सोचता है कि ये मुझे सीक्रेटली ऐसी जगह पे क्यों टच कर रहा है और वो भी अर्ली मॉर्निंग में। और आ, सोच बोलता है कि तो जब ऐसा कर रहा है तो आ, मैं क्या करता हूँ, ऐसा प्रिटेंड करता हूँ कि मैंने नोटिस ही नहीं किया है और जो वो कर रहा है उसे करने देता हूँ। ऐसा सोच के वो बहुत ब्लश करने लगता है। उसे लगता है कि उसके आ, एक पार्ट पे लिंशी का हाथ वाथ फिर रहा है और उसे लगता है बहुत इंटीमेट हो रहा है, तो वो इसे इग्नोर करना चाहता है। और वो सोचता है कि क्या मैं ऐसा करूँ कि अपने आप को आ, मतलब स्ट्रेन करके रखूँ, रिस्ट्रेन करके रखूँ कि मतलब कुछ ना करूँ और उसको स्टॉप करूँ। और तभी क्या होता है, ऐसा कुछ नहीं हो रहा होता है और ये लिंशी लिंशी चिल्ला रहा होता है और बोलता है वेट करो वेट करो और हम ऐसा नहीं कर सकते हैं करके। अब क्या होता है, तभी वो ना जहाँ पर वो चीज़ हिल डुल रही होती ना उस चीज़ के ऊपर हाथ देता है और ना उसको समझ में नहीं आता है कि अचानक से क्या हुआ, ये इतना सॉफ्ट सॉफ्ट कैसा है। और वो बोलता है कि इस पे तो इतने बाल भी है, ये इतना फरी क्यों है। मतलब जैसा हमारा मुँह इमेजिन कर रहा था कि उसके बॉडी में किसी पार्ट पे लिंशी का हाथ है, वहाँ पर बेसिकली लिंशी का हाथ नहीं था, वहाँ पर एक छोटी सी बिल्ली है जो उनके बिस्तर के अंदर घुसी पड़ी है। अब ये हमारा मुँह को पता चलता है और वो सोचता है कि ये कौन सा बॉडी का पार्ट है ऐसा लिंशी का जिसमें इतने सारे बाल हैं और वो भी इतने थिक हैं। और वो एकदम से भौचक सा हो जाता है, उसको समझ में नहीं आता और देखता है कि अभी भी ये जो चीज़ है वो हिल डुल रही है और, और हमारा जो लिंशी जो है वो नींद में बोल रहा है stop it sweetie, stop it sweetie. Linshi जो है नींद में किसी स्वीटी का नाम ले रहा है। तो अब मुँह को आ जाता है गुस्सा और मुँह बोलता है कि कौन स्वीटी, कैसी स्वीटी करके। और तभी ना हमारा लिंशी उठता है और देख बोलता है स्वीटी। और स्वीटी कोई और नहीं है, स्वीटी इनकी किटी है जो बिस्तर में से निकल रही है, जिसके बहुत बाल भी होते हैं, फरी भी होती है। और जिस चीज़ को हमारे मोमो ने हाथ लगाया होता है वो कोई और चीज़ नहीं, वो स्वीटी है, यानी हमारी किटी है।
अब मोमो देखता है स्वीडी और तभी वो बोलता है ये स्वीडी है और जो स्वीडी होती है वो उचक के आती है, गर करती है और हमारे मुँह के मुँह के ऊपर <laughs> बैठ जाती है। और तभी लिंशी बोलता है कि स्वीटी स्वीटी उसको हर्ट मत करो, फिर से ऐसा मत करो। और बोलता है let's go let's go stop sweetie. तो ये एक्स्ट्रा कहानी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो चलिए आगे नेक्स्ट चैप्टर में चलते हैं और देखते हैं वहाँ पर क्या चल रहा है। अब दिखाते हैं एक बिल्डिंग जहाँ पर हमारा CEO और यी आ रहे होते हैं और यी बोलता है कि तुम नर्वस क्यों हो रहे हो, ये कोई पहली बार नहीं है जब हम ऑडिशन पे आए हैं। और ये बोलता है कि लेकिन ये फ़र्स्ट टाइम है जब मुझे ऑडिशन में किसी लीड रोल के लिए बुलाया है और वो भी एक फैंटेसी हीरो के। और क्या मुझे वाकई में ऐसा करना पड़ेगा क्या? तो वो बोलता है हाँ क्यों नहीं, और ऐसे यदि मेन लीड नहीं होता तो वो यहाँ पर नहीं बुलाते करके। तो ये अपने आप को मोटिवेट करता है और बोलता है कम ऑन ये तुम कर सकते हो करके। CEO बोलता है कि तुम्हें नर्वस होने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारे साथ हूँ और तुम जो हो इतने सारा काम जो कर रहे हो वो बहुत अच्छा कर रहे हो और तुम मेरे तुम तभी ही बोलता है कि ठीक है तुम मेरे साथ यहाँ तक आए हो, ये मुझे बहुत अच्छा लगा और अब ऑडिशन का टाइम आ गया है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है और मैं ज़रूर अच्छा करूँगा। तो CEO हंसता और बोलता है ठीक है I believe in you करके। और फिर वो लोग आठवें फ्लोर पे, मतलब एट एटीन फ्लोर या एट्थ फ्लोर है वहाँ जाते हैं, लिफ्ट से निकलते हैं और ये देखता है हमारा ये और देख के एकदम से भौंचक रह जाता है क्योंकि वहाँ पर एक बेस्ट एक्ट्रेस होती है जिसका नाम होता है जिया नान गाओ और वहाँ पर एक और एक एक्ट्रेस है जो है कुई लिंग यान और दोनों यहाँ फ़ोन में देख रहे होते हैं, एक सेल्फी ले रहा होता है और एक फ़ोन में कुछ देख रहा होता है और ये दोनों ही फेमस स्टार्स हैं करके। और ये देख के ये ये एकदम चौंक जाता है और बोलता है कि ये तो नेशन के टॉप आइडल्स हैं करके। और जो हमारा नेशन है वो इस इनको बहुत पसंद करता है करके। और वो देखता है कि ये जो या यामिनो चैन है, मतलब ये जो लड़का जो ड्रिंक सिप कर रहा है कॉफ़ी, ये भी बहुत ही ज़्यादा फेमस है करके। और वो ये सारे फेमस एक्टर्स को देखता है और बोलता है और the one and only one Thai Tang जो कि बहुत ही एडमायर किए जाते हैं और बहुत ही फेमस डायरेक्टर हैं, वो भी इसी कंट्री में है करके। अब क्या होता है, ये अपने ऑडिशन पे जाता है, वहाँ पर वो एक्टिंग कर रहा होता है कि हमारे बीच की जो चीज़ें हैं वो ढंग से वर्कआउट नहीं कर रही हैं करके। और अब से हम लोग एक दूसरे के साथ नहीं होंगे करके। और अब तुम अपने आप के बारे में देखो, कैसे देखोगे और जहाँ तक हो सके वहाँ तक अपना ज़िद्दीपना छोड़ दो करके। ये एक उसको सीन दिया जाता है जो ये अपना सीन करता है और जजेस देखते हैं और ये भी उनको देखता है और बोलता है कि ठीक है, ये सीन यहाँ पर ख़त्म हुआ करके। तो जज बोलते हैं एक्सलेंट, आपने अच्छा किया और हम आपके पास जल्दी ही आएंगे करके। और ये बोलता है thank you for the opportunity. अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि हमारा CEO बाहर बैठा होता है और बस टैप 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 चलने पड़ा होता है, क्योंकि अभी तक यी का ऑडिशन ख़त्म नहीं हुआ होता है और उसे पता भी नहीं होता है कि यी का ऑडिशन कैसा गया। तो उनका मैनेजर पूछता है कि CEO क्या आप बहुत ही नर्वस है? तो CEO बोलता है कि मैं थोड़ा सा नर्वस हूँ। और तभी हमारा जो ये मैनेजर है वो बोलता है जो एड्स हैं वो काफ़ी स्मूथली जा रहे हैं और हमारे जो सेलिब्रिटी का अनबॉक्सिंग वाला वीडियो था वो उसने तो बिलियन व्यूज़ कमाए हैं वर्ल्ड वाइड और हमारा जो ऑफिशियल मार्केट है हमारे प्रोडक्ट का वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा कर रहा है और हमारे वीडियोस का एक्सपीरियंस भी लोग बहुत अच्छे से ले रहे हैं। और वहाँ पर काफ़ी सारे अभी भी स्ट्रीमिंग हो रही है साइट की कि हमारा जो वीडियो वाला हमने लॉन्च किया था प्रोडक्ट वो बहुत ही अच्छा चल रहा है। तो हमको अब शांति से बैठ जाना चाहिए कि हमारा प्रोडक्ट जो है वाकई में उसकी पॉपुलैरिटी होगी। तो CEO बोलता है लेकिन मैं इस चीज़ को लेके नर्वस नहीं हूँ और ये कोई बड़ी बात नहीं है करके। तो हमारा जो CEO का मैनेजर होता है बेचारा कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि मैनेजर तो यही सोच रहा होता है कि प्रोडक्ट के बारे में हमारे CEO सोच रहे हैं और इसलिए वो नर्वस है। तो फिर मैनेजर पूछता है तो यदि आप इसके बारे में वरीड नहीं है तो किसके बारे में वरीड हैं, और फिर इसके अलावा आपके पास नर्वस होने के लिए क्या चीज़ है मतलब। तभी जो हमारी मिस चैंग है वो हंसती है और बोलती है कि ऑब्वियसली ये मिस्टर यी के ऑडिशन को लेके वरीड हो रहे हैं करके और और वो तुम्हारे जैसे नहीं हैं जो सारा समय काम की ही चिंता करे, काम के अलावा भी वो किसी और चीज़ की भी, किसी और लोग की भी चिंता करते हैं करके। तो हमारे मैनेजर को कुछ समझ में नहीं आता, फिर भी हमारा मैनेजर बड़ी बड़ी फटी आंखें करके देखने लगता है। और तभी ये आता है और CEO को देखता है और CEO पूछता है कि कैसा गया, तुम्हें कैसा लग रहा है? तो CEO बोलता है कि बहुत बुरा नहीं किया, मुझे ऐसा लगता है मैंने अच्छा किया है और क्या कहते हैं आ, मैंने एकदम बेस्ट अपना शॉट दिया है और मुझे ऐसा लगता है कि मैंने एकदम अप्रोप्रिएट एक्टिंग की है मर के, करके। अब दूसरी तरफ दिखाते हैं कि मिस्टर ही का घर है और मिस्टर ही का बेटा यानी लिंग वाई के फादर बोल रहे हैं, डैड मैं आपसे जिनयाओ की कंपनी के लेटेस्ट प्रोडक्ट के बारे में बात करना चाहता हूँ। तो जो मिस्टर ही और मिसेस ही बैठे होते हैं और उनका बेटा और उनकी बहू भी बैठे होते हैं। तो दादाजी बोलते हैं, मतलब मिस्टर ही बोलते हैं कि यदि तुम्हें कुछ कहना है तो जस्ट कह दो, और तुम इतना सीरियस क्यों दिख रहे हो, क्या हो गया है, और यदि ये कंपनी सही भी नहीं कर रही है तो कोई समस्या नहीं है, हम लॉस को एक या दो बार अफोर्ड कर सकते हैं। जो मैटर करता है वो ये मैटर करता है कि आज के यंगर जनरेशन जो है वो अपने ड्रीम्स के बारे में, ड्रीम्स के लिए फ़ाइट करे करके, और एज एन एल्डर हमें उन लोगों को सपोर्ट करना चाहिए चाहे कितना ही कुछ भी हो, हो जाए। और तभी उनका बेटा बोलता है कि डैड आपने रिपोर्ट को क्या सही तरीके से पढ़ा है? तो मिस्टर ही बोलते हैं कि नहीं, मैं तो तुम्हारा वेट कर रहा हूँ कि तुम मुझे रिपोर्ट के बारे में बताओ, तो चलो अब शुरू करो, मेरे पास काफ़ी मजबूत और स्ट्रॉन्ग हार्ट है, यदि कुछ प्रॉब्लम भी हुई है तो मैं झेल लूँगा करके, क्योंकि मिस्टर ही को लग रहा है कि उनको कोई लॉस हो गया है करके और उनका बेटा उन्हें बता नहीं रहा है। तो उनका बेटा बोलता है कि डैड ऐसा होगा कि आप अपने आप ही इसको देख लें, मुझे नहीं लगता कि आप इसको देख पाएंगे। और तभी ना मिस्टर ही बोलते हैं, अरे तुम यंगर जनरेशन के बच्चे कितने सेंसिटिव होते हो, जब भी पैसे को लेके बात आती है तो तुम लोगों को अपने एटीट्यूड को फॉर्म करना चाहिए और मेंटलिटी को ठीक करना चाहिए। और ऐसा कह के चश्मा पहनते हैं और रिपोर्ट को पढ़ने लगते हैं और बोलते हैं ठीक है मैं देखता हूँ। अब जैसे ही वो पन्ने पलटते हैं उनकी आंखें फट जाती हैं और वहाँ पर one two three four five six seven eight nine करके डिजिट्स पढ़ते हैं और एकदम से उनका मुंह खुला रह जाता है और वो अपना सीना पकड़ते हैं और पीछे की तरफ झुकने लगते हैं और बोलते हैं कि अभी भी इस रिपोर्ट में इतने ज़्यादा ज़ीरोज़ क्यों हैं। तो मिसेस ही एकदम घबरा जाती है और बोलती है कि हनी क्या तुम ठीक हो, क्या मैं तुम्हारी दवाइयाँ लेके आऊँ? और तभी उनका बेटा बोलता है कि अब पता चला किसका मजबूत हार्ट की ज़रूरत है और किसको स्ट्रेंथ की ज़रूरत है और मेंटल प्रिपरेशन की ज़रूरत है करके। तो मिस्टर ही बोलते हैं क्या ये ऐसा सचमुच है क्या, और कि तुम मुझे फेक रिपोर्ट दिखा रहे हो। अपना चश्मा उतारते हैं और बोलते हैं कि मुझे ना तुम उल्लू बनाने की कोशिश मत करो, तुम मुझे सही रिपोर्ट दिखाओ। तो उनका बेटा बोलता है लेकिन यही सही रिपोर्ट है और आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं आपको फेक रिपोर्ट दूंगा, आप इसके नंबर्स ऑनलाइन भी चेक कर सकते हो। ये जो प्रोडक्ट है, मतलब ये जो थ्री डी चश्मा जो जिनयाओ की कंपनी ने बनाया है, ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गया है और इस चश्मे की वजह से बहुत ज़्यादा बिज़ी हो गए हैं और जुनान जो है वो भी बहुत बिज़ी है, उसने तो एक्स्ट्रा स्टाफ भी भेजा हेल्प करने के लिए। तो उसकी वाइफ बोलती है कि हाँ बहुत ग्रेटर स्केल पे ये प्रोडक्ट लॉन्च हो गया है और हमें इतना एक्सपेक्टेड भी नहीं था, लेकिन इसने बहुत ज़्यादा कमाई करी है। मुझे एडमिट करना पड़ेगा कि मुझे बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि अब हम कैसे करें क्योंकि मार्केट की भूख जो है वो बढ़ती ही जा रही है, मार्केट को और ये प्रोडक्ट्स चाहिए। और हम जो है अब शॉर्टलिस्ट कर रहे हैं कि किन किन को ये प्रोडक्ट मिलेंगे और किन किन को नहीं मिलेंगे। और ये जो जनरेशन है इसको इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स बहुत ही पसंद है और ये हमारी इमेजिनेशन के बिल्कुल बियॉन्ड है करके। और तभी उनका बेटा बोलता है हाँ डैड ये सही कह रही है और हमें ना ये जो डिवाइस है इसने एकदम कॉर्नर में लाकर खड़ा कर दिया है और ये जो है ये बहुत ही वाइल्ड तरीके से मार्केट में बिक रहा है और ऐसा क्यों नहीं करते कि आप खुद ही इसको देख लो। और तभी दादाजी बोलते हैं, मतलब मिस्टर ही बोलते हैं कि अच्छा मैं देख लूँ। और फिर उसके बाद क्या होता है कि उनका बेटा बोलता है कि आ, हमने इसका प्रिपरेशन चालू कर दिया था और नेक्स्ट बैच जल्दी ही रिलीज़ होगा, लेकिन however as soon as world में जैसे ही ये प्री ऑर्डर्स जाएंगे हमें सौ मिलियन से भी ज़्यादा डोमेस्टिक कंज्यूमर्स मिलेंगे करके। ओवरसीज़ में भी हमारा अच्छा हो रहा है और जुनान जो है इन सब की इंचार्ज है और अब जिनयाओ का बिज़नेस काफ़ी अच्छा फल फूल रहा है। अब जो दादाजी हैं वो ये सब सुनते हैं कि बिज़नेस फल फूल रहा है और इतना हंड्रेड मिलियन बिलियन का प्रॉफिट हो रहा है, एकदम से खुश हो जाते हैं और एकदम से बोलने लगते हैं शादी कराओ शादी कराओ, हम लोगों को ई और CEO की किसी भी तरह शादी कर देनी चाहिए। अब हमारी मिसेस ही और उनकी बहू और उनका बेटा, उनकी आंखें फटी रह जाती है कि ये क्या ही बोल रहे हैं, ये पागल तो नहीं हो गए। और वो बोलते हैं कि जो जिनियाओ है वो बहुत ही डेंजर में है करके। तो ना लिंग वाई की मम्मी को और लिंग वाई के पापा को समझ में नहीं आता और वो सोचते हैं कि अब ये बात कहाँ से आ गई करके। तो एक्स्ट्रा में बताते हैं कि ग्रैंडपा ही जो है अपने great grandson in law को कैसे देख रहे हैं, मतलब ग्रेट हमारे जो मिस्टर ही हैं वो कैसे अब CEO को अपना दामाद बनाना चाह रहा है। अब क्या होता है, दूसरी तरफ पे CEO का इंटरव्यू चल रहा होता है और मिस्टर ही और मिसेस ही भी ये इंटरव्यू देख रहे होते हैं। और तभी मिस्टर ही बोलने लगते हैं, देखा तुमने, मैंने तुम्हें कहा था ना कि जिनयाओ डेंजर में है। I am sure कि जितनी भी औरतें हैं अब सभी लोग जिनयाओ के पीछे पड़ जाएंगी करके। और तभी मिसेस ही बोलती है कि औरतें जो है वो जिनयाओ के पीछे क्यों पड़ेगी, और उसने तो वैसे भी कहा है कि वो रिलेशनशिप में है। तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि तुम्हें पता नहीं है कि आजकल के लोग कितने ओपन माइंडेड है आजकल के ज़माने में, और एज़ लॉन्ग एज़ जब तक उनके हाथ में रिंग जो होती है दिखाई नहीं देती, मतलब जैसे Engagement रिंग है या हमारी शादी की रिंग है, तब तक वो अपने ट्रिक्स को बंद नहीं करते हैं और पटाने की कोशिश करते हैं। और तुम क्या, क्या जानो, यदि मान लो किसी ने जिन याओ को पटा लिया तो क्या हो गया, और अब वैसे भी बहुत वो पॉपुलर है, और तो अब कौन औरत होगी जो जिन याओ को मतलब छोड़ेगी। मतलब अब हमारा जो CEO है वो एक केक के समान हो गया है पॉपुलर, जिसके पीछे बहुत सारी औरतें आएंगी और उसको यी से छीन लेंगी। और तभी मिस्टर ही बोलते हैं कि तुम वेट करो और देखना, हो सकता है एक दिन आ, क्या है आ, हमारा जो जिन याओ है वो उन औरतों के ट्रैप में फंस जाए और फिर देखना मैं कैसे उसको लेसन सिखाऊंगा करके एकदम से वो अपने आर्म वार्म पम्प्ड अप कर लेते हैं ये सोच के कि यदि CEO ने यी को धोखा दिया तो वो उसकी कैसे पिटाई करेंगे। तो मिसेज ही जो होती हैं वो बोलती है कि हनी तुम जो ना बहुत ज़्यादा ही सोच रहे हो, तुम्हें जिनयाओ पे भरोसा करना चाहिए, वो जो है इन चीज़ों को हैंडल कर लेगा। तभी दादाजी बोलते हैं ठीक है तुम कहती हो तो मैं कर लेता हूँ। अब इंटरव्यू में CEO बैठा होता है और बोलता है कि जो मेरा पार्टनर है उसको स्नैक्स खाना पसंद है और मैंने कई बार उनको स्नैक्स खाते हुए सीक्रेटली पकड़ा भी है करके, और मैं बस इतना चाहता हूँ कि वो थोड़े से स्नैक खाएं, ज़्यादा स्नैक ना खाएं क्योंकि ये उनके हेल्थ के लिए अच्छे नहीं हैं करके। वो इंटरव्यू में ये बता रहा होता है और जो इंटरव्यू ले रही होती है वो हंसती है ये सुन के। और तभी CEO बोलता है कि जो मेरा पार्टनर है वो थोड़ा सा बच्चे की तरह है और यदि वो लोग अपनी डिज़ायर्स को कंट्रोल करने में कभी कभी बहुत ही डिफ़िकल्ट भी होता है, और ये सेम उसी तरह डिफ़िकल्ट होता है जैसे कि हमें अपने बच्चों को कंट्रोल करने में डिफ़िकल्टी होती है। दैट्स वाई मैं चाहता हूँ कि आ, मैंने जो ये प्रोडक्ट निकाला है लोग इस प्रोडक्ट को यूज़ करें, और जब उनको ऐसी इच्छा हो कि उन्हें स्नैक्स खाना है या कुछ भी खाना है तो वो ये थ्री डी के चश्मे पहने और इमेजिन करें तो उन्हें ऐसा लगेगा कि वो रियल में खा रहे हैं, लेकिन हकीकत में वो नहीं खा रहे होते हैं, और इससे इनका हेल्थ भी ख़राब नहीं होगा और वो अपनी जो ये डिज़ायर्स हैं खाने पीने की या जीवन में कुछ भी करने की, वो ऐसे इस चश्मे के द्वारा वो पूरी कर सकें। अब क्या होता है, हम बैक टू आते हैं हमारे रूरू के ड्रीमलैंड में, जहाँ पर रूरू और बिग हेड खेल रहे होते हैं और उनकी दादी उनके साथ खेल रही होती है। दूसरी तरफ हमारे CEO के पापा को उनकी वाइफ चाय दे रही होती है और हमारे दादाजी पेपर वर्क के अंदर डूबे पड़े होते हैं। अब दिखाते हैं कि हमारा CEO बता रहा होता है यी को कि मुझे नहीं लगा था कि क्लाउड वॉक करके जो शो है वो बहुत ही पॉपुलर होगा, और मैंने बस एक्सपेक्टेशन की थी कि ये ऑनलाइन गेम में हम इसमें डेवलप करेंगे और ये बहुत हाईली डिमांड में होगा। अब यहाँ पर जो है गाइस हमारा ये जो है बड़े बालों में है और I guess कि आगे के कुछ सीन्स में हम यी को बड़े हेयर्स में देखेंगे, तो be prepare for Yi is new look. तो अब क्या होता है कि वो बताता है कि जो शो है वो प्रोजेक्टेड कर दिया गया है और आर्टिस्ट जो है इसमें भाग लेना चाहते हैं और हम इसे फिल्म के द्वारा बताएंगे। और तभी CEO बोलता है कि मुझे वैसे ज़्यादा नहीं पता है शोबिज़ के बारे में, तो सॉरी यदि मैंने तुम्हें राइट इन्फॉर्मेशन नहीं दी हो तो। तो ये बोलता है मैं तुम्हें ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, बस मुझे थोड़ा सा स्ट्रेस आउट हो रहा है। ये लोग रूरू के किंगडम में पहुँचे हुए हैं और मज़े से एक कोने में बैठ के ऐसी बातें कर रहे हैं। अब हमारा नेक्स्ट सीन शिफ्ट होता है बर्थडे पे। तो ये लोग सब बोलने लगते हैं happy birthday, happy birthday, happy birthday Ruru. दादाजी बहुत खुश होते हैं, रूरू बर्थडे केक के साथ होता है, उनके पूरे फैमिली का गेट टुगेदर होता है और सब लोग एक बार फिर रूरू को हैप्पी बर्थडे बोलते हैं और बोलते हैं कि रूरू तुम विश करो। जैसे कि सब लोग केक के ऊपर कैंडल लगा के विश करते हैं, वैसे ही रूरू को भी विश करने के लिए कहते हैं। तो CEO यी, बिग हेड और रूरू सब होते हैं और केक को फूंक मारते हैं और विश करते हैं। इनकी पूरी फैमिली खुश हो रही होती है और बोलते हैं कि चलो रूरू का बर्थडे है करके। तभी दादाजी बोलते हैं कि सिंस आज रूरू का बर्थडे है और सब लोग यहाँ पर है, तो मैं पूछना चाहूँगा कि जिन याओ, अब आप कब मेरे ग्रेट ग्रैंडसन से शादी करोगे? यानी कि ग्रैंडफादर पूछ रहे हैं कि यी से कब शादी करोगे, और अपने मन में सोच रहे हैं कि तुम जो केयरफुली आंसर देना वरना मैं तुम्हारी पिटाई करूँगा करके। और बोलते हैं कि तुम बस आओ और मुझे बताओ कि तुम कब शादी करोगे। तो जो यी के फादर हैं वो बोलते हैं कि डैड ऐसा लगता है कि ये बहुत अर्ली नहीं हो जाएगा क्या इन लोगों के लिए। उतने में मिस्टर ही जो होते हैं वो बोलते हैं तुम शटअप करो, तुमको खुद याद है क्या कि जब तुमने मेरी डॉटर को कैसे यंग एज में पटा लिया था और उसको तुम मेरे पास से ले गए थे। ऐसे करके वो अपने दामाद को पॉइंट आउट करते हैं और उनका दामाद एकदम से ऑ करके मुंह बनाता है और फिर हंसने लगता है। और तभी CEO बोलता है कि मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिए। तो दादाजी बोलते हैं कि अपनी ये जो है फालतू की बात है उसको कट कर दो, मुझे सिर्फ आंसर सुनना है। तो CEO बोलता है कि सेकंड क्वार्टर में नेक्स्ट ईयर के जितना टाइम चाहिए और तब तक में हमारे यी का जो नया शो चालू होने वाला है वो ख़त्म हो जाएगा और मेरे भी कुछ काम है जो मैं ख़त्म करना चाहता हूँ, उसके बाद मैं उससे शादी करूँगा।
दादाजी बहुत खुश हो जाते हैं, मिस्टर ही खुश होते हैं और बोलते हैं ठीक है फिर ये सेटल्ड हो गया है, आज से तुम हमारे फैमिली के आदमी हो और हम तुम्हें अपने फैमिली का आदमी रिकग्नाइज़ करेंगे। यानी कि दादाजी ने CEO के ऊपर एक ठप्पा लगा दिया है अपने घर का दामाद होने का और good man of the family होने का, और बोलते हैं कम ऑन चलो हम लोग अब पीते हैं और हाँ तुम आज ही के साथ इंगेज हो गए हो करके, और हमारे फैमिली में जितने भी आदमी हैं वो एक ग्लप में ही ड्रिंक को ख़त्म कर देते हैं। True love is equal to one gulp. अब क्या होता है, CEO और दादाजी अपना अपना ड्रिंक एक सांस में ख़त्म कर लेते हैं और ये इन लोगों को बैठ के देख रहा होता है और सो, सोचता है कि मेरे बारे में क्या आ, और किसी ने भी मेरा ओपिनियन पूछने के बारे में नहीं सोचा, आ, और क्या मैं ए, ए, इस कहानी का मेन कैरेक्टर नहीं हूँ क्या। और वहीं रूरू भी सोचता है कि क्या मैं इस कहानी का मेन कैरेक्टर नहीं हूँ क्या।